Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे Daily Exam Dose Series का लेक्चर नंबर थ्री SST वाला, ठीक है ना। तो Daily Exam Dose Series के तहत हम जो क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं ये हमें हेल्प करेंगे हमारे आने वाले एग्जाम्स में। जैसा कि आपको पता है अब छोटे-छोटे क्वेश्चंस की संख्या बढ़ गई है, तो वो छोटे-छोटे क्वेश्चंस की संख्या हमने भी अब Daily Exam Dose में बढ़ा दी है। तो पहला क्वेश्चन आज हम डिस्कस करते हैं वो है first Indian ruler who addressed his public through edicts. तो ऐसा कौन सा पहला भारतीय राजा था जिसने अपनी प्रजा को एडिक्ट्स के माध्यम से, रॉक एडिक्ट्स के माध्यम से क्या किया, एड्रेस किया, संबोधित किया। रॉक एडिक्ट्स मतलब जो शिलालेख होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, रॉक एडिक्ट। तो रॉक एडिक्ट्स के थ्रू अपनी प्रजा, प्रजा को, अपनी सब्जेक्ट को एड्रेस करने वाला पहला राजा था अशोक। कौन था? अशोक था, ठीक है ना। दूसरा question, write the name of first person who successfully interpret the edicts of Ashoka. उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने सफलतापूर्वक अशोक के जो रॉक एडिक्ट्स थे उनको क्या कर लिया, पढ़ लिया। तो वो पढ़ने वाला अंग्रेज था जेम्स प्रिंसेप। ये सबसे पहला व्यक्ति था जिसने अशोक के जो रॉक एडिक्ट्स थे उसको क्या किया, ट्रांसलेट कर दिया, बता दिया कि इनमें क्या लिखा हुआ है। शुंग डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन था? शुंग डायनेस्टी का लास्ट रूलर था पुष्यमित्र शुंग। कौन था? पुष्यमित्र शुंग। मौर्य डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन था? तो मौर्य डायनेस्टी का लास्ट रूलर था बृहद्रथ, ठीक है ना। ये चीज़ आप ध्यान रखना। और बृहद्रथ को मार के ही, अ, पुष्यमित्र शुंग ने क्या किया था, शुंग डायनेस्टी की स्थापना करी थी। यहाँ पर एक क्वेश्चन थोड़ा सा बीच में, आ, मैं Economics के लेना चाहता हूँ, यहाँ पर Economics के क्वेश्चन, ठीक है। आ, किसी ने डाउट पूछा था, स्पेशली एक, आ, एक गर्ल है जिसका नाम है डिम्पल रांकावत। डिम्पल रांकावत ने पूछा कि sir national income, national product क्या मतलब है, इनमें क्या रिलेशन है, क्या चीज़ है, नेशनल प्रोडक्ट क्या है, नेशनल इनकम क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और यही चीज़ हम देखते हैं। तो नेशनल इनकम क्या है? नेशनल इनकम मतलब राष्ट्र आय, राष्ट्र मतलब पूरे देश की जो आय होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, नेशनल इनकम। तो it is the total income earn by the all the sources of production of the country. Bharat के जितने भी सोर्सेज ऑफ प्रोडक्शन है भारत में, वहाँ से जो इनकम आ रही है उसको हम क्या बोलते हैं, नेशनल इनकम। अब हमारे यहाँ पर आपको पता है तीन मेनली सेक्टर्स हैं, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर। और उन तीनों से जो इनकम आ रही है ना टोटल, उसी को हम क्या बोलते हैं, नेशनल इनकम। या फिर हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, it is the monetary value of the all final goods and services produced all sources of production during a financial year. मतलब एक फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर भी मैं बताऊंगा क्या होता है। फाइनेंशियल ईयर मतलब एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बीच का जो टाइम पीरियड होता है उसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर। और गवर्नमेंट के सारे काम किसमें होते हैं? फाइनेंशियल ईयर में होते हैं। तो एक फाइनेंशियल ईयर में जितने भी सोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन है वहाँ से जो टोटल गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस हो रहे हैं उनकी जो मॉनेटरी वैल्यू होती है उसी को हम क्या बोलते हैं? नेशनल इनकम। और अगर आप नेशनल इनकम को डिवाइड कर देते हो देश की पॉपुलेशन से तो निकल के आ जाएगी आपकी पर कैपिटा इनकम। ठीक है, तो पर कैपिटा इनकम क्या होती है? National income divided by total population, और क्या निकल के आ जाएगी? प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम निकल के आ जाएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन आ भी चुका है। अच्छा, अब नेशनल इनकम के कई सारे रूप होते हैं, नेशनल इनकम के कई सारे रूप होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं नेशनल इनकम कॉन्सेप्ट। मतलब भारत में नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के यहाँ कई सारे तरीके बता रखे हैं। मोस्ट मोस्टली आपने इसी का नाम सुना होगा, जीडीपी का, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसका नाम सुना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जीडीपी की डेफिनेशन दे रखी है बुक में। बाकी और भी तरीके हैं जैसे net national product, gross national product, ने, नेट नेशनल प्रोडक्ट, ये दो बार आ गया, नेट नेट नेशनल प्रोडक्ट दो बार आ गया, तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर ये तीन तरीके हैं जिसके थ्रू मतलब हम क्या करते हैं, नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं। तो अपने भारत में जो मेनली अपनी जो बुक में दे रखा है वो मेनली कौन सा है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। मतलब एक साल के अंदर देश की बाउंड्री के भीतर जो गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस हो रहे हैं उसकी जो टोटल मॉनेटरी वैल्यू है वही क्या होती है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होती है। ठीक है, अपने जितने भी सोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन है, अगर भारत की बाउंड्री के भीतर जो भी सोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन है, एक फाइनेंशियल ईयर में जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहे हैं उसकी जो मॉनेटरी वैल्यू है वही क्या है, जीडीपी। तो अपनी देश की इकोनॉमी के बारे में किससे पता चलता है हमें, जीडीपी से पता चलता है। इसके अलावा एनएनपी, जीएनपी ये भी है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। ठीक है, अच्छा इसी चैप्टर में से फिर कुछ और क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। चैप्टर नंबर फोर्टीन है ये, ध्यान रखना, फोर्टीन में से ही एक बुक आई थी planned economy for India. Planned economy for India, इस बुक को किसने लिखा था, तो इसको लिखने वाले व्यक्ति थे एम विश्वेश्वरैया। ये बुक लिखी गई थी 1934 में। और ये बुक किसके रिगार्डिंग लिखी गई थी, ध्यान रखना, देश की आज़ादी से पहले, देश की आज़ादी से पहले कि देश की इकोनॉमी कैसी होगी उसके बारे में ये बुक लिखी गई थी कि भारत की इकोनॉमी कैसी होगी, हाउ इंडिया विल ग्रो और कैसे अपने आप को डेवलप करेगा, उसके बारे में इसमें लिखा हुआ था। तो लिखने वाले थे एम विश्वेश्वरैया। फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, एक अप्रैल और इकतीस मार्च के बीच का जो पीरियड होता है उसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर। और फाइनेंशियल ईयर में ही सरकार के ज़्यादातर काम होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम फाइव ईयर प्लान्स के बारे में। तो देखो फाइव ईयर प्लान्स, पहली बात तो फाइव ईयर प्लान्स की अगर बात करें तो फाइव ईयर प्लान्स बनाता है कौन, प्लानिंग कमीशन। कौन बनाता है, प्लानिंग कमीशन बनाता है। और प्लानिंग कमीशन को आपको पता है कब बनाया गया था, प्लानिंग कमीशन को बनाया गया था पंद्रह मार्च नाइनटीन फिफ्टी को प्लानिंग कमीशन को बनाया गया था। और प्लानिंग कमीशन का हेड होता है प्रधानमंत्री, पीएम इसका प्लानिंग कमीशन का हेड होता है। आपको ये भी पता होनी चाहिए कि प्लानिंग प्रधानमंत्री होता है प्लानिंग कमीशन का हेड। इसके अलावा प्लानिंग कमीशन आज की डेट में इसको हटा दिया गया है, इसकी जगह पे एक नया कमीशन आ गया है जिसको हम बोलते हैं नीति कमीशन या नीति आयोग आ चुका है। एक जनवरी 2015 को आ चुका है आपका नीति आयोग। तो आज की डेट में भारत में जो प्लानिंग की जाती है कौन करता है? नीति आयोग। खैर, प्लानिंग कमीशन पहले क्या बनाता था? फाइव ईयर प्लान्स बनाता था। क्या बनाता था? फाइव ईयर प्लान्स बनाता था। सबसे पहला प्लान हमारा बना था 1951 से 1956 के बीच में, ठीक है। तो पाँच साल का प्लान हो गया, ये हो गया हमारा फर्स्ट फाइव ईयर प्लान। ऐसे ही प्लानिंग कमीशन ने अब तक, अब तक टोटल बारह फाइव ईयर प्लान बनाए। कितने फाइव ईयर प्लान बनाए? बारह फाइव ईयर प्लान बनाए। तो पूछा जा सकता है कि अब तक कितने फाइव ईयर प्लान बने भारत में, तो आपको बताना बारह। लास्ट जो फाइव ईयर प्लान बना था बारहवां, वो था 2012 से 2017, और 2017 के बाद फाइव ईयर प्लान वाला सिस्टम पूरी तरह से खत्म हो चुका है, क्योंकि अब क्या आ चुका है? नीति आयोग आ चुका है। और नीति की फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India, ये है आपकी नीति की फुल फॉर्म। कब बना था नीति आयोग? नीति आयोग बना था एक जनवरी 2015, ठीक है ना। चलो यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ कि who was the first, who was the first vice chairman of NITI Aayog. दूसरा, हु वाज दी या who is the CEO, who is the CEO of NITI Aayog. NITI Aayog का सीईओ कौन है, ये चीज़ आपको बतानी है। अच्छा, who is the present chairman of NITI Aayog. NITI Aayog का जो चेयरमैन होता है वो हमेशा प्रधानमंत्री होता है, मगर प्रेजेंट में कौन है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं, ये हैं नीति आयोग के chairman. When National Development Council was form, National Development Council बनी थी अगस्त 1952 में, जिसका काम था प्लानिंग कमीशन के द्वारा जो फाइव ईयर प्लान्स बनाए जाते थे, फाइव ईयर प्लान्स बनाए जाते थे, उन फाइव ईयर प्लान्स को रिव्यू करना, ये काम किसका था? नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। ये चीज़ आप ध्यान रखना। प्लानिंग कमीशन कब बना था? तो मार्च 1950 में प्लानिंग कमीशन को बनाया गया था, ताकि देश के लिए प्लान कर सकें कि देश कैसा होगा, देश की इकोनॉमी कैसी होगी, क्या क्या टारगेट्स रखे जाएंगे, ये सारी चीज़ें प्लान कौन करता था? प्लानिंग कमीशन, जिसका हेड होता था पीएम। कौन होता था? पीएम, ठीक है। ऐसी कौन सी कंट्री थी जिसने सबसे पहले फाइव ईयर प्लान्स बनाए थे? तो वो थी यूएसएसआर, या जिसको हम बोलते हैं सोवियत यूनियन। अगर यूएसएसआर की फुल फॉर्म अगर आप मेरे से पूछो तो ये हो जाएगी Union of Soviet, Union of Soviet Socialist Republic. ये चीज़ ध्यान रखना, Union of Soviet Socialist Republic, जिसको हम यूएसएसआर बोलते हैं। और ये यूएसएसआर 1991 में क्या हो गया? डिसइंटीग्रेट हो गया, टूट गया। और इसमें से सबसे बड़ा जो देश निकला वो है रशिया। तो रशिया को पहले हम क्या बोलते थे? यूएसएसआर, और इसके साथ बहुत सारे कंट्री थे, ठीक है, जो तेरह चौदह कंट्री और थे जो मिलकर बनाते थे यूएसएसआर या सोवियत यूनियन। तो सोवियत यूनियन एक पैसा पहला ऐसा देश था जिसने फाइव ईयर प्लान्स बनाए, ठीक है ना, ये चीज़ आप ध्यान रखना। और इन्हीं से हम इंस्पायर हुए, सोवियत यूनियन से हम इंस्पायर हुए और हमने भी क्या बनाना स्टार्ट कर दिया, फाइव ईयर प्लान्स बनाना स्टार्ट कर दिया जैसे ही हम आज़ाद हुए। Who prepare the human development index? Human development index कौन प्रिपेयर करता है? तो इसको प्रिपेयर करता है UNDP, United Nations Development Programme, ये प्रिपेयर करता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है ना।
अच्छा, तो आज के लिए इतना ही। और ये चीज़ ध्यान रखना, हमारे एक मैं यहाँ पे अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ आपके सामने, एक यहाँ पे इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है। क्लास टेंथ, आज से हम क्या कर रहे हैं, क्लास टेंथ के SST और Science जितने भी नोट्स हैं, क्लियरली सुनना है इसको, क्लास टेंथ के Science और SST के जितने भी नोट्स हैं, सारे के सारे नोट्स अब आपको Lucky Education जो ये टेलीग्राम चैनल है यहाँ पर मिलेंगे। किसी से भी आपको नोट्स परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। आ, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग हैं जो टेलीग्राम पर हमारे नोट्स को कॉपी करके उनको बेचने में लग रहे हैं, पैसे कमा रहे हैं, ठीक है। तो अब हमको इस चैन को क्या करना है, ब्रेक करना है और आपको इस चीज़ को सभी को बताना है कि अब Lucky Education के जो नोट्स हैं they are now freely available, आप सभी के लिए फ्रीली अवेलेबल है, उनको आप फ्रीली एक्सेस कर सकते हो। कहाँ से आपको क्या करना है, Lucky Education Telegram channel join करना है और यहाँ पर आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। और अपने साथियों को बताना है कि भाई कहीं से भी अब नोट्स ना खरीदें, जो दे रहे हैं वो सब फर्जी हैं, हमारे नोट्स को ले लेके ही बेचने का काम कर रहे हैं, ठीक है ना। सो उनको रोकना है, ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। बाकी मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी मैं पूरी कर रहा हूँ, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी आप पूरे करिए, इस इन्फॉर्मेशन को पहुँचाइए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि जो ये फ्रॉड कर रहे हैं इनसे बचा जा सके, ठीक है। So thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.